हमारा ये जो शरीर है ये कभी भी कुछ भी खा लेने के लिए नहीं है तो बागवट्टी जी कहते हैं कि जब जठर में अगनी सबसे ज़्यादा तीवर हो उसी समय भोजन करें तो आपका खाया हुआ एक-एक अन्न का हिस्सा पाचन में जाएगा और रस में बदलेगा और रस में से मास मज्जा रखते वीर मल मूत्र मेद और आपकी अस्थियां इनका विकास होगा तो कभी भी कुछ न खाएं ये पद्धिती भारत की नहीं है ये यूरोप की है यूरोप में डॉक्टर्स हैं वो हमेशा कहते हैं कि छोड़ा थोड़ा खाते रो कभी भी खाते रो हमारे आई ये नहीं है तो आपको दोनों का अंतर समझाना चाता हूं. बागबट जी कहते हैं कि खाना खाने का समय निर्धारित करें और समय निर्धारित होगा उससे जब आपके पेट में अगनी की प्रबलता हो, जठर अगनी की प्रबलता हो. बागवट जी ने इस पर बहुत रिसर्च किया और वो कहते हैं कि देड़ दो साल के रिसर्च के बाद उनको पता चला कि जठर अगनी कौन से समय सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो वो कहते हैं कि जब सूरिका उदय होता है तो सूरिके उदय होने से लगभग धाई घंटे तक जठर अगनी सबसे ज़्यादा तीवर होती है तो बागवट जी कहते हैं कि इस समय सबसे ज़्यादा भोजन करें वो तो एक जगे यहां तक कह देते हैं कि आप अगर संभव हो तो साड़े नौ बजे के अंदर ही लंच करें माने ब्रेकफास्ट गायव वो यह कहते हैं कि सुबह साड़े नौ बजे तक अगर आपने भरपिट भोजन किया है तो इस मैंसे जो कुछ भी बनेगा वो एक-एक भूंद, एक-एक अन का टुकड़ा, एक-एक दाने का टुकड़ा आपके शरीर के लिए उपयोगी होगा बागबट जी ने एक और रिसर्च किया था कि शरीर के जो अलग-अलग अंग है जैसे हिर्दय है और जैसे जठर है, जठर जैसे किड्नी है, जैसे लीवर है इनके काम करने का अलग-अलग समय है जठर अगनी के काम करने का सबसे अच्छा समय है साथ से साड़े नो, सूर्योदय से ढाई गंटे तक फिर इसी तरह से हिर्दय हिर्दय के काम करने का समय है सबसे ज़ादा ब्रह्मु महूर्त से ड़ाई गंटे पहले ब्रह्मु महूर्त आप समझने चार सणे चार, तो दो सवा दो बजे, डेढ बजे से लेकर चार बजे के बीच में हट सबसे ज़यादा सक्रिय होता है और सबसे ज़यादा हरट अटेग उसी समय में प्रकरती ने तै किया है उसको भगवान ने तै किया है तो आपका जठर अगनी है यह सबसे अच्छा साथ से साड़े नौ तो आप भरपेट खाना खाईए हैवियर से हैवियर होना चाहिए बारी से बारी जितना खाते हैं ज्यादा भी खा लीजिए कोई फरक ने पड़ मेरे छे रोटी खाते हैं तो दुपहर को चार ले लिजे और शाम को दो ले लिजे तो बागवट जी कहते हैं कि सब कुछ सबेरे खाओ आपको जो जादा अच्छा लगता है खाने में मैं आपको एक वाक्य में कहता हूँ जो चीज सबसे जादा पसंद है वो सुबह खाओ आपकी जीव स्वाद के लिए मचल रही है रजगुल्ला पसंद है तो सुबह खाओ रबड़ी खानी है तो पसंद है तो सुबह खाओ, जलेवी खानी है तो सुबह खाओ, इमरती खानी है तो सुबह खाओ, अगर आपको आलू का पराठा खाना है, या गोवी का पराठा खाना है, जो भोजन आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, वो सुबह खाओ, पेट भर के पेट की संतुष्टी हुई मन की भी संतुष्टी होती है और बागवट्टी जी कहते हैं कि भोजन में मन की संतुष्टी पेट की संतुष्टी से ज्यादा बढ़ी है मन हमारा जो है न ये खास तरह की वस्तुओं से या हार्मोन से या एंजाइम से संचालित है मन को आज की भाशा में डॉक्टर्स लोग जो गिनते हैं ना हाला कि वो है नहीं लेकिन उनोंने जो कहा है वो पीनियल ग्लेंड के बारे में है यह जो पीनियल ग्लेंड है ना इसमें से बहुत सारा रस निकलता है जिनको हम हार्मोन्स कह सकते हैं कुछ एंजायम से ये संतुष्टी के लिए सबसे आवश्यक Glean'd है, Pienial Glean'd तो भोजन अगर आपको तरप्त करता है भोजन में एक तो फेट भरना है और एक तरप्त होना तरप्त करेगा तो Pienial Glean'd आपकी सबसे ज़्यादा सक्रिय है तो जो भी रस और एंजाइम चाहिए शरीर को नियमित रूप से समान अंतर पे निकलते रहते हैं और जो भोजन से त्रपती नहीं है तो गड़वड होती है पीनियल ग्लेर्ण और पीनियल ग्लेर्ण की गड़वड़ी पूरे शरीर में पसर जाती है और आपको तरह तरह के रोगों का शिकार बना दे अगर आप तरप तो भोजन नहीं कर पा रहे हैं तो निश्चित रूप से दस बारे साल के बाद आपको मानसिक कलेश होगा और रोग होंगे मानसिक रोग बहुत खराब है आप सीजोफ्रेनिया की शिकार हो सकते हैं डिप्रेशन की शिकार हो सकते हैं आपको कई ऐसी गंबीर बिमारیاں हो सकते हैं बागबट जी कहते हैं कि आप भोजन करते हुए अगर संतुष्ट नहीं है तो 27 तरह की बिमारियों से ग्रसित हो सकते हैं अब मैंने ये बागबटे जी के सूत्र को चारों तरफ देखना शुरू किया तो मुझे पता चला कि मनुष्य को छोड़कर जीव जगत का हर प्राणी इस सूत्र का पालन कर रहा है क्योंकि मनुष्य को में मूर्ख मानता हूँ हाला कि मनुष्य अपने को होशयार समझता है लेकिन मनुष्य से जादा होशयार ये जीव जगत के प्राणी है आप चुडिया को देखो चुडिया कितने भी तरह की चुडिया सबेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है खूब जम के खाती है तो ये सारे जानवर सारे जीव जनतु आप सांप को देखो बिच्छु को देखो कीडी को देखो चीटी को देखो चींटे को देखो सब जानवर सब जीव जनतु जो हमारी आँखों से दिखते हैं जो नहीं भी दिखते हैं ये सब का भोजन करने का समय सबेरे सूरियो दे का ही है सूरियो दे के साथ ही ये सब भोजन करते हैं लिए पी चुलिया को डाईविटीज नहीं होता किसी भी बंदर को हर्ट अटैक नहीं आता एक हए अ mist. बंदर और को है कि पूछ है इसको पूछे आपको नहीं बहुत बड़े प्रोफिसर हैं, मेडिकल कॉलेज में काम करते हैं उन्झोंने एक बड़ा गहरा रिसर्च किया उन्होंने कहा कि मैने जिंद जी भर्माने 15-16 साल उन्होंने एक रिसर्च किया कि बंदर को बीमार बनाओ क्योंकि उन्होंने बहुत सारे वेग्यानिकों से यह सुन रखा है कि बंदर बीमार नहीं होता और बीमार होगा तो मरेगा ही, जीवित नहीं रहेगा वो कहते हैं कि मैं पंदरे साल असफल रहा, बंदर को कुछ नहीं हो सकता वो कहते हैं कि मैंने बहुत कोशिश किया कि उसके बलड का कॉलेस्टरॉल बढ़ा दू बढ़ता ही नहीं तब उन्होंने एक दिन रहस्य की बात बताई वो आपको भी मैं बता देता हूं कि बंदर का जो बलड है ना उसका आरेच फेक्टर दुनिया में सबसे आदर्श है और आपका आरेच फेक्टर जब नापता है ना कोई डॉक्टर तो बंदर से ही कमपेर करता है वो बताता नहीं आपको ये अलग बात है तो वो प्रफेसर साब कहते हैं यार ये सब एक ही चक्कर है कि बंदर सबेरे ही सबेरे भरपेट खाता है जो आदमी नहीं खा पाता तो वो प्रफेसर रवींद रना शान बाग ने कुछ अपने मरीजों को कहा कि देखो भईया बंदर की तरह से खाओ माने सुबह सुबह भरपेट खाओ कि जब से उन्होंने सुबह भर पेट खाना शुरू किया, किसी की डाइबिटीज माने शुगर कम हो गई, किसी का कॉलेस्टरॉल कम हो गया, किसी के घुटने का दर्द कम हो गया, किसी के कमर का दर्द कम हो गया, किसी का कुछ किसी का कुछ गैस बनना बंद हो गई, पेट में जलन होना बंद हो गई नीद अच्छी आने लगी वगेरा वगेरा तो समय मैंने आपको बता दिया सूरज होगा और धाई गंटे तक मैंने साड़े नौ बजे तक जादा से जादा दस बजे तक आपका भोजन हो जाना चाहिए और ये भोजन तभी होगा जब आप नाश्टा बंद करेंगे ये नाश्टा हिंदुस्तानी चीज नहीं है ये अंग्रेजों की है और आप जानते हैं न हमारे यां चक्कर क्या चल गया नाश्टा थोड़ा कम करेंगे लंच थोड़ा जादा करेंगे डिनर उससे भी जादा करेंगे सवा सत्या नाश एकदम उल्टा लोग नाश्टा हलका ही करें तो उनके लिए अच्छा है कारण उसका एक ही है कि अंग्रेजों के देश में सूरे नहीं निकलता साल में 8-8 महिने तक सूरेज के दर्शन नहीं होते और ये जो जठर अगनी है न ये सूरेज के साथ सीधे संबंदित है जैसे जैसे सूरे तीवर होगा अगनी तीवर होगी जैसे जैसे सूरे कम होगा अगनी भी कम होगी तो वो नाश्टा हैवी नहीं कर सकते, करेंगे तो उनको तकलीफ हो जाएं। इसलिए मैंने सबसे पहले दिन जो सूत्र बोला था, अपनी आबो हवा, अपना परियावरन, अपना वातावरन, अपनी तासीर, इसको ध्यान में रखकर ही चलें। तो आपके देश की जो आबो हवा और तासीर है वो ये, कि हर दिन सूरज निकलता है सुबह, निश्चित रूप से निकलता है, अगले दिन भी निकलेगा, करोणों साल से निकल रहा है, अगले करोणों साल तक निकलेगा, इसलिए भारत में एवरी मॉर्निंग इस गुड़ म इसलिए वो गुड़ मॉर्निंग वाले लोग हैं, तो हम गुड़ मॉर्निंग में क्यों फसे हुए हैं, तो गुड़ मॉर्निंग से निकलिए, नमस्ते में आईए, नमशकार में आईए, वड़कम में आईए, ये गुड़ मॉर्निंग आपके लिए काम की चीज नहीं है, और ये गुड मॉर्निंग जुड़ी हुई है आपके पेट से फिर आप इसमें तर्क और कुतर्क मत करिए जी हमको दुकान जाना है हमको ओफिस जाना है हमको दुनियादारी समालनी है किस के लिए इसी पेट के लिए न ये दुनियादारी करके के लिए हाप इसी पेट के लिए न तो पेट तो दुरुस्त होने के लिए बागवट जी कहना एक भाई उसको समाल लो तो दुनियादारी सभलती और यह गया तो दुनियादारी समाल के करेंगे क्या मान लीजे पेट ठीक नहीं है, स्वास्त ठीक नहीं है आपने दस अजार करोड कमा लिया, क्या करेंगे? डॉक्टर को ही देंगे ना? तो डॉक्टर को देने से अच्छा किसी गोशाला वाले को दे दीजे पेट दुरुस्त कर लीजे तो पेट आपका है, तो दुनिया आपकी है, बने आप बाहर निकलें घर के, तो छक कर खाना खाके निकलिए, भोजन करके ही निकलिए, जठर अगनी सुबह सुबह बहुत तीवर होगी, और शाम को जब सूरियस्त होने जा रहा है, तब भी तीवर होगी, बहुत तीवर होग बागवट जी भी यही कहते है तरीका अलग है बस आप हिंसा के लिए कहते हैं वो स्वास्त के लिए कहते हैं वो यह कहते हैं शाम का खाना तो सूरज लूबने के बाद दुनिया में कोई नहीं खाता गाय को खिला के देख लो बेंस भी नहीं खाती बकरी भी नहीं खाएगी बकरा गदे को खिला के देखलो खाता नहीं हाँ बिलकुल नहीं खाता आप खाते हैं तो आप अपने को कंपेर कर लीजे कि किसके साथ हैं आप कोई जानवर कोई जीवराशी सूरज डूबने के बाद खाती नहीं तो आप क्यों खा रहें अब कितना पहले तो बागवर्टी जी ने उसका कैलकुलेशन दिया 40 मिनट पहले छे बज़े डूबरा है तो पांच बज़ के 20 मिनट तक फिर कहेंगे जी रात को क्या तो रात के लिए बागवर्टी जी कहते हैं कि एक ही चीज है जिसमें सबसे अच्छा उन्होंने दूद कहा है हमारे पेट में जठर आसकता है हां ढबा आने में कोई तकलिफ नहीं है दुकान में आप 6 मज़े बैठें डबा आपका आसकता है और मैं आपको हाँ जोड़ कर कह रहा हूं आप में से कोई भी डाइविटिक पेशन्ट है कोई भी अस्थमेटिक पेशन्ट है किसी को भी बात का धंबीर रोग है आज से ये सूत्र चालू कर दीजे, तीन महीने बाद आप खुद मुझे फोन करके कहेंगे, राजी भाई पहले से बहुत अच्छा होगा, शुगर लेवल कम हो रहा है, अस्थमा मेरा पहले से कम हो रहा है, ट्राइगलिस राइट चेक कर लीजे और ये सूत्र को शुरू कर ये, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, पहले से कम होगा, VLDL, LDL आज चेक कर लीजे, तीन महीने बाद फिर चेक करा लीजे, बहुत तेजी से दढ़खेगा, H correct गर ये 10 महीने बाद चेक करा लीजे, बहुत तेजी से बढ़एगा, और H dat p studying भढ़ना ही चाहिए, LDL-